देख सकते हैं कि हम पीपल आर एप्लोडिंग लैंडर मागिल पी में एक कहावत है कि चंदा मामा दूर के लेकिन अब हमें कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के चांद के साउथ पोल पर चंद्रियान्थी की सौफ्ट लेंडिंग के साथ ही भारत ने अंतरिक्ष में इतिहास रच दिया है इसरों के मुताबिक तई समय पर ये मिशन पूरा हुआ है चंद्रियान्थी की सफल लेंडिंग के साथ ही देश भर में खुशी का माहौल है तो आखिर अब वो इंतजार भी खत्म हुआ और इसरों के एक साइंटिस्ट ने चान से आई वो ताज़त तस्वीर शेयर कर दी और लिखा कि रैम पर लेंडर से बाहर आते रोवर की पहली तस्वीर बता दें कि ये चंद्रमा की कठोर परिस्थितियों में थोड़े समय तक रहने के लिए तयार किया गया है जो चंद्रमा की सतह पर घूम घूम कर डेटा जुटाएगा जो चंद्रयान 3 के मिशन उद्देश्यों में से एक है वहीं इसरों ने भी ट्वेट करते हुए लिखा कि चंद्रयान 3 रोवर्ड लेंडर से नीचे उत्रा और भारत ने चंद्रमा पर सैर की अधिक अपडेट जल्द ही वहीं इससे पहले इसरों ने ये फोटो ट्वेट कर लिखा था कि चंद्रयान 3 की लेंडिंग के बाद लेंडिंग इमेजर कैमरे नी तस्वीर ली है इसमें चंद्रयान 3 की लेंडिंग साइट का एक हिस्सा दिखाया गया है फोटो में लेंडर के एक लग और उसके साथ की परचाई भी दिखाई दे रही है चंद्रयान्थ्री ने चंद्रमा की सता पर अपेक शक्रित समतल छेत्र चुना वही दूसरी तस्वीर ट्वीट करते हुए इसरों ने लिखा कि चंद्रयान्थ्री लेंडर और मौक्स इस्ट्रैक बैंगलोलों के बीच संचार लिंक स्थापित किया गया है नीचो तरते समय ली गई लेंडर होरिजॉंटल वेलोसिटी कैमरे की तस्वीरे यहां दी गई है बतादें कि भारत चंद के साउथ पोल पर कामियाब लेंडिंग करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है तेश अगस्त की शाम 6 बचकर 4 मिनट पर चंद्रयान्थ्री के लेंडर नी चंद के साउथ पोल पर कदम रखा चान पर पहुँचकर चंद्रयान 3 ने मेसेज भेजा मैं अपनी मंजल पर पहुँच गया हूँ वहीं साउथ अफरीका से प्रुधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने देश वासियों को बधाई दे कर कहा अब चंदा मामा दूर के नहीं इस बीच चंद्रयान 3 ने चान पर कदम रखते ही वहाँ से फोटो भेजी